Hello student, welcome to my channel innovationwifistudy. I am Roshan. आज अपन शुरू करने जा रहे हैं exercise-1.4 का 7 नंबर क्वेश्चन। exercise-1.4 के हमने 6 नंबर क्वेश्चन तक पीछे वाली क्लास में कर लिया है। अगर वो आपने नहीं देखे है तो इस क्लास के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक मिल जाएगा, वहां से आप क्लास को फॉलो कर सकते हैं। अब देखिएगा इस 7 नंबर क्वेश्चन में हमें क्या गिवन है कि आपको एक कोई सेट दिया गया है, बी सेट दिया गया है, सी सेट दिया गया है, डी सेट दिया गया है और इसमें से आपको ये रिलेशन लेके आना है। अब हम सबसे पहले तो ए सेट, बी सेट और सी सेट बना लेते हैं। जैसे हमारे पास में ए सेट क्या बनेगा, एक्स एक हमारे पास में एक प्राकृत संख्या है, नेचुरल नंबर है, ठीक। एक्स एक प्राकृत संख्या है तो हमारे पास में 1 2 3 4 5 6 7 इस प्रकार से कंटिन्यू चलेगा। बी हमारे पास में सेट क्या बनेगा, बी सेट देखिएगा एक समप्राकृत संख्या है, जैसे हमारे पास में 2 4 6 8 10 12 इस प्रकार से आगे बढ़ता जाएगा मान। सी सेट देखिएगा क्या दिया गया है इसमें, सी सेट दिया गया है कि x एक विषम प्राकृत संख्या है, जैसे 1 3 5 7 9 11 और 13 इस प्रकार से आगे बढ़ता जाएगा। और डी हमारे पास में क्या है, एक अभाज्य संख्या है। डी सेट क्या बनेगा, एक अभाज्य संख्या, अभाज्य सब, सबसे छोटी अभाज्य संख्या 2 होती है, 3 होती है, 5 होती है, 7 होती है, 11 होती है, 13 होती है, 17 होती है, 19 होती है, इस प्रकार से ये आगे बढ़ता जाएगा। क्लियर हुआ। अब हमें रिलेशन लेके आना है। पहला ही रिलेशन देखिएगा हमारे पास में है A intersection B, A intersection B. तो हमारे पास में ए क्या है, 1 2 3 4 5 6 इस प्रकार से जा रहा है। इंटरसेक्शन बी का मान हमारे पास में 2 4 6 8 ये आ रहा है। अब देखो इसमें क्या कॉमन है, इसमें यानी जो विषम संख्या को छोड़ के बाकी सब क्या है, कॉमन है। तो हमारे पास में आएगा 2 4 6 8 10 12 इस प्रकार से आगे, यानी आपके पास में समप्राकृत संख्या इसमें कॉमन आ जाएगी। हम इसको लिख सकते हैं जैसे हमारे पास में बी सेट प्राप्त हो जाएगा, इसको अपन बी सेट भी लिख सकते हैं, ठीक है, बी सेट, या अपन ये भी लिख सकते हैं एक समप्राकृत संख्या प्राप्त होगी। सेकंड नंबर देखिएगा इसका, नेक्स्ट पेज पे चलते हैं। सेकंड नंबर में हमें क्या पूछा गया है, ए इंटरसेक्शन सी पूछा गया। सेकंड नंबर में हमें पूछा गया है ए इंटरसेक्शन सी। ए का मान हमारे पास में 1 2 3 4 5 इस प्रकार से इंटरसेक्शन सी का मान हमारे पास में क्या है, जैसे विषम प्राकृत संख्या है तो हमारे पास में हो जाएगा one three five seven nine eleven, इस प्रकार से। तो इन दोनों में कॉमन क्या आएगा, इन दोनों में हमारे पास में कॉमन आएगा वन थ्री फाइव सेवन, यानी हमारे पास में सी सेट प्राप्त होगा। क्या सेट प्राप्त होगा, सी सेट, या अपन इसको विषम प्राकृत संख्या भी लिख सकते हैं। क्लियर हुआ। नेक्स्ट तीन नंबर देखिएगा, तीन नंबर हमें फाइंड करना था कि A intersection D, A intersection D, तो ए हमारे पास में वन टू थ्री इस प्रकार से चलेगा, और हमारे पास में ये हमारे पास में क्या हो जाएगा, इंटरसेक्शन डी सेट क्या था, दो तीन पाँच इस प्रकार से। तो इन दोनों में कॉमन देखो क्या आ रहा है, इन दोनों में हमारे पास में जैसे कॉमन आ गया दो आ गया एक, तो एक हमारे पास में इसमें तीन आ गया, एक इसमें पाँच आ गया, एक इसमें सात आ गया, इस प्रकार से चलेगा। यानी हमारे पास में वापस डी आ गया, क्या आ रहा है, डी सेट आ रहा है। तो इन दोनों में कॉमन हमारे पास में डी यानी एक अभाज्य संख्या आ रही है। चार नंबर देखिएगा, चार नंबर हमारे पास में है कि B intersection C, B intersection C, तो बी हमारे पास में क्या है, बी एक समपराकृत संख्या जैसे दो चार छः आठ दस इस प्रकार से। इंटरसेक्शन सी का मान हमारे पास में एक तीन पाँच, एक तीन पाँच सात नौ। अब देखो ये तो समपराकृत संख्या, ये भी समपराकृत संख्या, इसमें कुछ भी कॉमन नहीं आएगा दोनों में, यानी हमारे पास में फाइव प्राप्त होगा, एक रिक्त समुच्चय प्राप्त होगा। पांच नंबर देखिएगा इसमें क्या आएगा, पांच नंबर हमें दिया गया बी इंटरसेक्शन डी, बी का वैल्यूज कितना है, दो चार छः आठ दस इस प्रकार से, ठीक। और इंटरसेक्शन डी का वैल्यू क्या है, डी हमारे पास में है दो तीन पाँच ये है। अब इसमें से कॉमन क्या आ गया, हमारे पास में दो कॉमन आ गया। अब इसके बाद में कोई भी नंबर कॉमन नहीं आएगा, ओनली फॉर दो ही एक ऐसा नंबर है जो क्या है अभाज्य है, और इसके बाद में जितने भी सम नंबर होंगे इसमें तो सम ही चलेंगे, और इसमें हमारे पास में कोई सम नंबर आएगा नहीं, क्योंकि और दो के अलावा कोई भी सम नंबर अभाज्य नहीं होता। अब छह नंबर देखिएगा, इसमें इसमें तो ओनली फॉर दो ही आएगा। छह नंबर हमारे पास में C intersection D, C intersection D, तो सी का वैल्यू हमारे पास में जैसे एक तीन पाँच सात नौ इस प्रकार से चलेगा। इंटरसेक्शन डी का वैल्यू हमारे पास में क्या है, जैसे दो चार दो तीन पाँच सात ये चलेगा, ठीक है।
तो इनमें कॉमन क्या आ रहा है हमारे पास में, जैसे इसमें कॉमन हमारे पास में आएगा तीन पाँच सात नौ तो आएगा नहीं, ग्यारह आएगा, तेरह आएगा और सत्रह आएगा और उन्नीस आएगा। इस प्रकार से आगे बढ़ता जाएगा। ये सेट आएगा हमारे पास तीन पाँच सात ग्यारह तेरह सत्रह उन्नीस। इस प्रकार से हमें ये निकालना था सेवन नंबर क्वेश्चन इंटरसेक्शन। ठीक है, पहले आपको क्या करना है, सेट अच्छे तरीके से लिखना है, इसके बाद में इंटरसेक्शन निकालना है। इंटरसेक्शन आप पहले भी क्लास में निकाल चुके हैं तो इसमें कोई दिक्कत होगी नहीं। चलेगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित समुच्चय युग्मों में से कौन से युग्म असंयुक्त है। असंयुक्त का मीन्स यहां से देखिएगा, असंयुक्त का मीन्स ये होता है कि जब उसमें से कोई कॉमन नहीं आता तब वे असंयुक्त होंगे, अरे उसमें से कुछ वैल्यूज कॉमन आ जाएगी तो वे क्या होंगे, संयुक्त हो जाएंगे। तो इसमें से पहला है हमारे पास में, पहले पहला इसमें हमारे पास में कोई सेट बन गया, जैसे ए सेट बन रहा है यहाँ पे, अब अपन मान लेते हैं इसको ए सेट मान लिया, ठीक है, इसको ए सेट हमारे पास में है एक दो तीन और ये चार, ये हमारे पास में ए सेट है। और बी सेट क्या बनेगा, इस एक प्राकृत संख्या है जो चार से बड़ी और छोटी है, चार से बड़ी और बराबर है, तो चार पाँच छः तीन नंबर आएंगे। तो इसमें से कॉमन आ रहा है हमारे पास में, यानी अपन अगर निकालें कि A intersection B is equal to हमारे पास में चार एलिमेंट आ रहा है, इसमें से एक नंबर आ रहा है, अतः दिया गया समुच्चय क्या है, युग्म असंयुक्त नहीं है। इसने दे रखा है कि युग्म असंयुक्त है क्या, ये असंयुक्त है। कौन से युग्म असंयुक्त है, ये असंयुक्त नहीं है, ये संयुक्त है। अतः यह समुच्चय युग्म असंयुक्त नहीं है, असंयुक्त नहीं है। चलिएगा सेकंड नंबर निकालते हैं इसका। सेकंड नंबर में क्या दिया गया है, हमें कोई ए सेट दिया गया है, जैसे ए ई आई ओ यू, और कोई बी सेट दिया गया है जैसे C D E E F. तो अगर अपन देखें कि A intersection B is equal to, इसमें क्या आ रहा है, ई आ रहा है, दोनों में कॉमन आ रहा है ना ई, तो अतः ये भी असंयुक्त नहीं है। अतः यह समुच्चय युग्म असंयुक्त नहीं है, असंयुक्त नहीं है। तीन नंबर देखिएगा, एक सम पूर्णांक है, ए हमारे पास में सेट क्या बनेगा, दो चार छः आठ दस। एक विषम पूर्णांक है, बी सेट हमारे पास में बनेगा एक तीन पाँच सात नौ, इस प्रकार से। अब देखो ए इंटरसेक्शन बी, क्या इन दोनों में कॉमन आएगा कोई? ये हमारे पास में फाई है, फाई आएगा भी, ये सम पूर्णांक है, ये विषम पूर्णांक है, तो कोई कॉमन आएगा नहीं, फाई आएगा, फाई आएगा तो अपन क्या बोलेंगे, अतः दिया गया समुच्चय युग्म असंयुक्त है, अतः दिया गया समुच्चय युग्म असंयुक्त है, असंयुक्त है। अतः दिया गया समुच्चय युग्म क्या है, असंयुक्त है। चलिए नेक्स्ट नंबर नाइन नंबर क्वेश्चन देखिएगा। इसमें क्या लिखा है कि ए कोई सेट दे दिया, बी कोई सेट दे दिया, सी और डी हमारे को चार सेट दिए गए हैं। अब हमें ए माइनस में बी और ए माइनस में बी आप निकाल, आपको अच्छे तरीके से मैंने इंट्रोडक्शन पार्ट पार्ट सेकंड में करवाया था शायद, इंट्रोडक्शन पार्ट में सेकंड में मैंने आपको अच्छे तरीके से बता भी दिया भी ए माइनस में बी क्या होता है। वेन डायग्राम बना के भी बताया था कि ए माइनस में बी होता है जो एलिमेंट बी में नहीं होते हैं और ए में होते हैं उन्हीं को लिखते हैं। तो हमारे पास में देखिएगा ए माइनस में बी क्या आएगा, अपन एक बार इसको लिख लेते हैं, जैसे तीन छः नौ है, बारह पंद्रह अठारह इक्कीस, माइनस में बी हमारे पास में चार आठ बारह सोलह और बीस। ऐसे एलिमेंट लिखेंगे जो कि बी में नहीं है, ओनली फॉर ए में ही है। अब देखो बी में तीन नहीं है, तीन, छह नहीं है, छह लिख दिया, नौ नहीं है, नौ लिख दिया, बारह है, पंद्रह नहीं है, पंद्रह लिख दिया, अठारह नहीं है, अठारह लिख दिया, और इक्कीस नहीं है, इक्कीस लिख दिया। अब ये एलिमेंट हमारे पास में है कि तीन छः नौ, तीन छः नौ पंद्रह अठारह और इक्कीस, जो एलिमेंट ए में तो है लेकिन बी में नहीं है, ए माइनस में बी को रिप्रेजेंट करेगा। क्लियर हुआ? अब देखिएगा नेक्स्ट हमारे पास में क्या है, इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, जैसे कोई सेट है हमारे पास में x, x बिलोंग कर रहा है ए में और x not belong कर रहा है बी में। x एक नंबर है जो कि x बिलोंग कर रहा है ए में और नॉट बिलोंग कर रहा है बी में, तीन नौ, ठीक है, ये हमारे पास में हो जाएगी।
अब चलिएगा नेक्स्ट हमारे पास में है ए माइनस में सी। पहले ए सेट लिखेंगे, तीन छः नौ बारह पंद्रह अठारह इक्कीस, माइनस में सी सेट हमारे पास में क्या है, सी हमारे पास में दो चार छः आठ दस बारह चौदह और सोलह। अब ए माइनस में सी करना है, जो एलिमेंट ए में है लेकिन सी में नहीं है वो यहाँ पे रिप्रेजेंट करने हैं। तो ए में नहीं, ए में तो है सी में नहीं है, तो ए में यहाँ पे तीन है क्या, तीन है, तीन सी में नहीं है तो तीन आएगा एक, तो छः है, नौ इसमें है इसमें नहीं है तो इसमें आ जाएगा नौ, बारह है इसमें पंद्रह नहीं है तो पंद्रह आएगा। अब इसके बाद में अट्ठारह नहीं है और इक्कीस भी नहीं है तो हमारे पास में आएगा अट्ठारह और इक्कीस, यानी ये लिख सकते हैं एक्स, एक्स बिलोंग करेगा ए में और एक्स नॉट बिलोंग करेगा किसमें, सी में। एक्स नॉट बिलोंग करेगा सी में, एक्स बिलोंग करेगा किसमें, ए में। तो हमारे पास में तीन नौ पंद्रह अठारह इक्कीस, तीन नौ पंद्रह अठारह इक्कीस। अब हमारे पास में ए माइनस में डी है, ए का वैल्यू कितना है, तीन छः नौ बारह पंद्रह अठारह इक्कीस, माइनस में डी में कितने हैं, पाँच दस पंद्रह बीस, पंद्रह बीस, ठीक है। अब देखिएगा इसमें तीन नहीं है तो तीन लिख दिया, छः नहीं है छः लिख दिया, यानी ए में है डी में नहीं है, नौ नहीं है नौ लिख दिया, बारह नहीं है बारह लिख दिया, पंद्रह है अठारह नहीं है अठारह लिख दिया, इक्कीस नहीं है इक्कीस लिख दिया, यानी हमारे पास में आएगा एक्स, एक्स बिलोंग करेगा ए में, एक्स नॉट बिलोंग करेगा डी में। बी माइनस में ए, तो बी माइनस में ए पहले बी लिख दी, यहाँ से जैसे चार आठ बारह सोलह और बीस माइनस में ए, ए हमारे पास में जैसे तीन छः नौ बारह पंद्रह अठारह और इक्कीस। जो एलिमेंट बी में है ए में नहीं है, जो एलिमेंट बी में है ए में नहीं है वो लिखने। तो बी में हमारे पास में चार है, आठ है, बारह है, इसमें भी है, सोलह है और बीस है, सोलह और बीस। तो यहाँ से हम इसको लिखेंगे तो एक्स, एक्स बिलोंग करेगा बी में और एक्स नॉट बिलोंग करेगा ए में।
क्लियर हुआ चार नंबर तक। दो चार नंबर हमारे पास में दो आठ सोलह बीस, दो आठ सोलह बीस, ठीक। सी माइनस में ए करना है तो सी हमारे पास में क्या है, दो चार छः आठ दस बारह चौदह और सोलह, माइनस में ए करना है। ए का मान तीन छः नौ बारह पंद्रह अठारह इक्कीस। सी माइनस में ए, जो एलिमेंट सी में है बी में ए में नहीं है, ए में नहीं है, तो यहाँ पे हमारे पास में आएगा दो चार छः आ गया, आठ आएगा, दस आएगा, बारह है इसमें, चौदह आएगा, सोलह है क्या इसमें, सोलह नहीं, ठीक है सोलह ही आएगा। तो हमारे पास में इसको लिखेंगे एक्स, एक्स बिलोंग कर रहा है सी में और एक्स नॉट बिलोंग कर रहा है ए में, तो ये एलिमेंट आ जाएंगे इस प्रकार से कि दो चार आठ, कितना नंबर है, पांच नंबर आ गया, हाँ दो चार आठ दस चौदह और सोलह। अब हमारे पास में है छह नंबर। छह नंबर सबसे पहले अपन डी सेट लिखते हैं। तो हमारे पास में डी सेट में यहां से लिख लिखूंगा एक बार देखना। डी में पाँच दस पंद्रह बीस, पाँच दस पंद्रह और बीस माइनस में पाँच दस पंद्रह बीस। ए में हमारे पास में तीन छः नौ, तीन छः नौ बारह पंद्रह अट्ठारह और इक्कीस। अब इसमें से डायरेक्ट लिखेंगे अपन, जो डी माइनस में ए, जो ए में है, सॉरी जो ए में नहीं है और डी में है, ओनली फॉर डी डी में है, तो डी डी में हमारे पास में जैसे पाँच है, इसमें दस है, इसमें पंद्रह है, इसमें ये बीस है, पाँच दस बीस, पाँच दस और बीस हमारे पास में छः नंबर का रिजल्ट आएगा। छः नंबर चेक कर लेते हैं, पाँच दस बीस, ठीक है। आगे भी ये भी लिख सकते हैं अपन, जैसे x, x बिलोंग करेगा डी में और x नॉट बिलोंग करेगा ए में। नेक्स्ट देखिएगा बी का मान हमारे पास में कितना है, बी का मान हमारे पास में है जैसे चार छः आठ बारह, चार छः आठ बारह, चार छः नहीं चार आठ बारह है, हमारे पास में चार आठ बारह सोलह और बीस। सी का रिजल्ट कितना है? सी हमारे पास में दो चार छः आठ, दो चार छः आठ दस, दस बाद में हमारे पास में बारह, बारह बाद में है चौदह और सोलह, चौदह और सोलह है। जो बी में है ए में नहीं है, जो बी में है ए में नहीं है वो लिखने हैं यहाँ पे। तो यहाँ से हमारे पास में जो बी में तो है ए में नहीं है, जैसे बी में हमारे पास में चार है इसमें है, आठ है इसमें है, बारह इसमें है, इसमें है, सोलह इसमें है, इसमें है, लेकिन एक ही नंबर है हमारे पास में ट्वेंटी, एक ही नंबर हमारे पास में सात नंबर में ट्वेंटी आएगा, जो कि हमारे पास में बी में तो है और सी में नहीं है। इसको अपन ये भी लिख सकते हैं एक्स, एक्स बिलोंग करेगा बी में और एक्स नॉट बिलोंग कर रहा है सी में। अब हमारे पास में बी सेट है जैसे चार आठ बारह सोलह बीस, माइनस में डी सेट हमारे पास में पाँच दस पंद्रह और बीस। बी माइनस में डी क्या है, जो बी में तो है डी में नहीं है। बी में हमारे पास में जैसे चार है, आठ है, बारह है, सोलह है, ठीक है। तो ये हमारे पास में एक्स, एक्स बिलोंग कर रहा है बी में और एक्स नॉट बिलोंग कर रहा है डी में। नेक्स्ट देखिएगा सी का मान कितना है, दो चार छः आठ दस बारह और चौदह, दस बारह चौदह और सोलह हो रहा है। माइनस में बी का मान कितना है, बी का मान चार आठ बारह सोलह और बीस। तो इसमें से जो सी में तो है लेकिन बी में नहीं है, जैसे हमारे पास में दो आ गया, चार इसमें है, छः आ गया, आठ इसमें है, दस आ गया इसमें नहीं है, बारह इसमें है और सोलह का सोलह भी इसमें है और चौदह इसमें नहीं है। चलो ठीक है, तो ये हमारे पास में आएगा एक्स, एक्स बिलोंग कर रहा है किसमें, सी में, और एक्स नॉट बिलोंग कर रहा है बी में। ये हमारे पास में डी बी, ये हमारे पास में कितना आया, दो छः आठ दो छः दस चौदह, नौ नंबर का, दो छः दस चौदह, ठीक है। दस नंबर देखिएगा डी माइनस में बी, डी का मान हमारे पास में है पाँच दस, पंद्रह, बीस, माइनस में बी का मान कितना है, चार, आठ, बारह, सोलह और बीस। जो डी में है बी में नहीं, बी में हमारे पास में पाँच नहीं है, एक हमारे पास में दस नहीं है, पंद्रह है, पंद्रह नहीं है, बीस है। तो एक्स, एक्स बिलोंग करेगा डी में और एक्स नॉट बिलोंग करेगा किसमें, बी में। तो पाँच दस पंद्रह आ गया, दस नंबर का पाँच दस पंद्रह। ग्यारह नंबर देखिएगा, ग्यारह नंबर हमारे पास में है, सी का मान देखो कितना है, सी का मान हमारे पास में जैसे दो चार छः आठ दस बारह चौदह सोलह, चौदह और सोलह माइनस में डी का वैल्यू कितना है, डी का वैल्यू हमारे पास में पाँच दस पंद्रह और बीस इज इक्वल टू जो सी में है डी में नहीं है, सी में दो है हमारे पास में, चार है हमारे पास में, छः है हमारे पास में, आठ है हमारे पास में, दस का दस आ जाएगा, बारह है हमारे पास में, चौदह है, ठीक है, सोलह है। जो एक्स, एक्स है वो बिलोंग करेगा सी में और एक्स है वो नॉट बिलोंग करेगा यहाँ से, एक्स नॉट बिलोंग करेगा डी में। क्लियर हुआ? दो चार छः आठ बारह चौदह सोलह, ये हमारे पास में इलेवन नंबर में दो चार छः आठ बारह चौदह सोलह, ठीक है। अब नेक्स्ट देखिएगा इसका हमारे पास में है डी माइनस में सी, तो डी माइनस में सी और डी का वैल्यू हमारे पास में कितना है, डी का वैल्यू है पंद्रह, सॉरी डी का वैल्यू हमारे पास में है पाँच दस पंद्रह बीस, पाँच दस पंद्रह और बीस माइनस में सी करना है। सी का वैल्यू कितना है, दो चार छः आठ दस बारह, दस बारह चौदह और सोलह। जो डी में है सी में नहीं है, डी में हमारे पास में पाँच है, दस इसमें है, पंद्रह नहीं है और बीस नहीं है। तो एक्स, एक्स बिलोंग करेगा डी में और एक्स नॉट बिलोंग करेगा सी में। ये प्रोसेस आएगी, ठीक है। इसको मंजिले ब्रैकेट में लिखना होता है प्रत्येक सेट को।
तो हमारे पास में पाँच पंद्रह बीस, पाँच पंद्रह और बीस। अब हमें करना है टेन नंबर क्वेश्चन। हमें दो सेट दिए गए हैं एक्स और वाई, ठीक है। निम्नलिखित को ज्ञात करो। एक बार एक्स माइनस में वाई लेके आना है, तो निकालिएगा, अभी निकाला है हमने। तो एक्स माइनस में वाई क्या आएगा, एक्स माइनस में वाई जो एक्स में तो है, एक बार लिख लेते हैं ए बी सी और डी, माइनस में एफ बी डी और ये हमारे पास में जी। तो ये मान क्या होगा, जो एक्स में तो है और वाई में नहीं है। जैसे हमारे पास में क्या होगा, ए है, बी इसमें है और सी है, बी और डी इसमें है। तो ओनली फॉर हमारे पास में दो ही एलिमेंट हैं, कौन कौन से, ए और सी। अपन इसको इस प्रकार से भी रिप्रेजेंट करते हैं, एक्स, एक्स बिलोंग करेगा किसमें, एक्स में, और एक्स नॉट बिलोंग करेगा वाई में, वाई से नहीं आएगा। फर्स्ट नंबर है। सेकंड नंबर देखिएगा, हमें निकालना है वाई माइनस में एक्स, क्या निकालना है, वाई माइनस में एक्स करना है। तो वाई का मान कितना है, जैसे एफ बी डी और जी माइनस में एक्स का मान कितना है, ए बी सी और डी। तो ये वैल्यूज आएगी हमारे पास में, जो वाई में तो है एक्स में नहीं है, जो वाई में है एक्स में नहीं है। तो वाई में एफ है हमारे पास में, जी बी है, डी इसमें नहीं है, लेकिन एफ जी है। तो यहाँ से एक्स, एक्स जो बिलोंग करेगा वाई में और एक्स नॉट बिलोंग करेगा कैपिटल एक्स में। सेट है कैपिटल एक्स हमारे पास में। इसको कैपिटल लेटर से, लेटर से ही आपको रिप्रेजेंट करना है, क्योंकि किसी भी सेट को रिप्रेजेंट करते हैं तो उसको कैपिटल लेटर से ही रिप्रेजेंट करते हैं। तो एफ जी हो जाएगा हमारे पास। अब तीन नंबर देखिएगा, एक्स इंटरसेक्शन वाई, तो ये हमारे पास में है ए बी सी और D intersection F B D G. तो इन दोनों का इंटरसेक्शन लेके आएंगे तो हमारे पास में जो कॉमन आ रहा है वो लिखेंगे। इंटरसेक्शन का मीन्स तो वही होता है। तो हमारे पास में बी आ गया और डी आ गया, क्या आ गया, बी आ गया और डी आ गया। तो इसको अपन कैसे इस सेट के रूप में लिखेंगे, सेट बिल्डर फॉर्म में लिखेंगे। तो एक्स, एक्स बिलोंग करेगा एक्स में भी और एक्स बिलोंग करेगा वाई में भी, दोनों में ही क्या करेगा, बिलोंग करेगा। कंप्लीट हुआ दस नंबर क्वेश्चन। अब चलते हैं ग्यारह नंबर क्वेश्चन पे। यदि आर वास्तविक संख्याओं और क्यू परिमेय संख्याओं के समुच्चय हैं तो आर माइनस में क्यू क्या होगा। आर वास्तविक संख्याएं हैं, जैसे हमारे पास में आर कोई सेट बनेगा तो उसमें हमारे पास में परिमेय संख्याएं और अपरिमेय दोनों आएगी।
परिमेय या अपरिमेय। तो x हमारे पास में एक सेट बनेगा इस प्रकार से, r एक सेट बनेगा। सॉल्यूशन करते हैं तो एक बार पहले सेट बना लेते हैं। R वास्तविक संख्याओं का समुच्चय, तो x, x बिलोंग करेगा R में, x बिलोंग करेगा R में, परिमेय संख्या तथा अपरिमेय संख्या तथा अपरिमेय संख्या। X बिलोंग करेगा R में, परिमेय संख्या तथा अपरिमेय संख्याओं का सेट है R। Q हमारे पास में परिमेय संख्याओं का सेट है, तो हमारे पास में Q है एक X और X एक हमारे पास में परिमेय संख्याओं का सेट है, एक X एक परिमेय संख्याओं का सेट है, X बराबर परिमेय संख्या। ये हमारे पास में दो सेट है। X हमारे पास में क्या है, परिमेय संख्याओं का सेट, तो R माइनस में Q जो R में तो है लेकिन Q में नहीं है। अब देखो इसमें परिमेय है, परिमेय है, लेकिन जो इसमें नहीं है वो इसमें नहीं है। कौन सी है, अपरिमेय संख्या। X, X एक, यहाँ पर X बराबर भी लिख सकते हैं या X, X एक परिमेय संख्या, X एक अपरिमेय संख्या, अपरिमेय संख्या है, यानी इसमें परिमेय है, यानी जो R में तो है लेकिन Q में नहीं, Q में क्या नहीं है, परिमेय तो है लेकिन अपरिमेय नहीं है, तो हमारे पास में इसका ये रिजल्ट हो जाएगा। बारह नंबर क्वेश्चन देखिएगा, बताइए कि निम्नलिखित कथनों में से प्रत्येक सत्य है या असत्य, अपने कारण का औचित्य भी बताइए। अब देखिएगा ये इसने बोल रखा है अभी असंयुक्त है, दो चार छः पाँच, दो तीन चार पाँच और इसमें हमारे पास में तीन छः, असंयुक्त है। असंयुक्त क्यों? अभी असंयुक्त तो नहीं है, संयुक्त है, इसमें तीन तीन कॉमन आ रहा है, अतः दिया गया है, दी गई बात है वो असत्य है, असत्य है, नीचे लिख देते हैं असत्य है क्योंकि दोनों समुच्चयों में तीन उभयनिष्ठ हैं, तीन, तीन उभयनिष्ठ आ रहा है, इनसे तीन उभयनिष्ठ आ रहा है, इसलिए क्या है ये असंयुक्त समुच्चय नहीं है, ये संयुक्त समुच्चय है। तो आपको जो बात दी गई वो असत्य है। सेकंड नंबर देखिएगा, ए हमारे को सेट दे दिया, बी हमारे को सेट दे दिया, ये असमुच्चय असंयुक्त समुच्चय है, ये भी बात असत्य है, असत्य है क्योंकि इसका रीजन क्या है, इसमें ए है दोनों में, क्योंकि दोनों समुच्चयों में ए कॉमन या उभयनिष्ठ। अगर आप थ्योरी वाली लाइन नहीं लिखना चाहते तो डायरेक्ट कर दो, ठीक, ऐसे भी अपन कर सकते हैं। असत्य है क्योंकि ए, ये कोई सेट ए है, ए इंटरसेक्शन बी बराबर आपके पास में एक एलिमेंट आ रहा है। अब ये देखिएगा ये क्या है, दो चार दो छः दो छः दस चौदह तीन सात ग्यारह पंद्रह। अब इसमें कोई एलिमेंट है क्या? असंयुक्त समुच्चय है, सत्य है, सत्य है, असंयुक्त समुच्चय क्योंकि A intersection B is equal to हमारे पास में क्या आ रहा है, फाइव प्राप्त हो रहा है। लास्ट देखिएगा दो छः दस तीन सात ग्यारह, असंयुक्त समुच्चय है, सत्य है, सत्य है क्योंकि रीजन क्या है, A intersection B is equal to हमारे पास में फिर से क्या प्राप्त हो रहा है, फाइव प्राप्त हो रहा है। तो ये भी हमारे पास में कथन सत्य है और ये भी कथन सत्य है, यानी ये दोनों असंयुक्त है नीचे वाले, ऊपर वाले क्या है असंयुक्त नहीं है, संयुक्त है। तो देखिएगा आज की क्लास में हमने सेवन नंबर से लेके ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन तक कंप्लीट किया है। तो इस प्रकार से हमारी ये exercise-1.4 कंप्लीट हो जाती है। तो आपको ये क्लास कैसी लगी, अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। नेक्स्ट क्लास, क्लास में मिलेंगे कुछ नए के साथ। जय हिंद, जय भारत।